Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है preface to lyrical ballads, जिसे लिखा गया था एक English romantic poet William Wordsworth के द्वारा। तो ये जो वर्क है preface to lyrical ballads, ये असल में एक एसे है जिसे ओरिजिनली पब्लिश किया गया था ईयर 1801 में। तो इस एसे को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस एसे के टाइटल के बारे में और lyrical ballads क्या है उसके बारे में एक ओवरव्यू देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को ये एसे अच्छे से समझ में आ जाए। तो lyrical ballads जो है वो असल में एक 23 पोएम्स की कलेक्शन है जिसे लिखा गया था William Wordsworth और सैमुअल टेलर कोलरिज के कंट्रीब्यूशन से, जिनमें से 19 पोएम्स William Wordsworth की थी और 4 पोएम्स एस टी कोलरिज के थे। तो इस lyrical ballads को 4 एडिशंस में पब्लिश किया गया था। सबसे पहले तो ईयर 1798 में, फिर ईयर 1800 में, फिर उसके बाद ईयर 1802 में और लास्टली ईयर 1805 में पब्लिश किया गया था। तो जब इसे फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था ईयर 1798 में, तब उस टाइम पे इसमें कोई भी प्रीफेस या इंट्रोडक्शन ऐड नहीं किया गया था, यानी तब उसे ऐसे ही बिना किसी इंट्रोडक्शन के उन पोएम्स को पब्लिश कर दिया गया था। बट लेटर ऑन जब काफ़ी सारे क्रिटिक्स ने उनके पोएम्स को क्रिटिसाइज़ करने लगे because of his using of simple and common language, तब उन्हें ऐसा लगा कि उन्हें एक प्रीफेस या इंट्रोडक्शन ऐड ज़रूर करना चाहिए ताकि वो अपने ओपिनियंस और अपने व्यूज़ को भी सबके सामने रख सके। इसीलिए उन्होंने सेकेंड एडिशन में एक प्रीफेस या इंट्रोडक्शन को ऐड किया ताकि वो अपनी बात या अपने व्यूज़ को भी अपने ऑडियंस को समझा सके कि उनका क्या सोचना है या उनका क्या ओपिनियन है पोइट्री को लेकर। तो lyrical ballads के इसी प्रीफेस या इंट्रोडक्शन को आज हम डिस्कस करेंगे, जिसे कि एक एसे के फॉर्मेट में लिखा गया है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस वर्क को रोमांटिक मूवमेंट का मैनिफेस्टो यानी घोषणा पत्र भी माना जाता है, या कह ले एक रेवोल्यूशनरी वर्क भी कहा जाता है, जिसकी वजह से इंग्लिश लिटरेचर में रोमांटिक मूवमेंट की शुरुआत हुई। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा एसे है preface to lyrical ballads, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो William Wordsworth इस एसे की शुरुआत एक डिस्कशन से करते हैं, जहां पर वो कहते हैं कि उनकी जो ये कलेक्शन है पोएम्स की, उन्होंने इसे अपने एक फ्रेंड एस टी कोलरिज के साथ मिलकर पूरा किया है और जिसे ओरिजिनली पब्लिश किया गया था ईयर 1798 में। पर उस समय उन्होंने इसमें कोई भी प्रीफेस या इंट्रोडक्शन ऐड नहीं किया था, जिसके वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइजमेंट को फेस करना पड़ा। तब 2 साल के बाद उन्होंने अपने सेकेंड एडिशन में एक प्रीफेस को ऐड किया, जो कि लेटर ऑन फिर और ज़्यादा एक्सटेंड हुआ। तो अब यहाँ सवाल ये उठता है कि आखिर एक पोइटिक कलेक्शन में उन्हें किसी प्रीफेस या इंट्रोडक्शन को ऐड करने की क्या ज़रूरत पड़ गई और इसका पर्पस क्या था।
तो William Wordsworth ने जब इस पोएटिक कलेक्शन को लिखा था, तब उस समय जो उनके कंटेम्प्रेरी राइटर्स थे, या फिर कह ले उस समय जो लेट नियो क्लासिकल राइटर्स थे, वो बहुत ही हाई लेवल के लैंग्वेज को या हाई स्टैंडर्ड के लैंग्वेज को यूज़ किया करते थे। और उनकी जो रेंज हुआ करती थी वर्ड्स की और बाकी लिटरेरी डिवाइसेस की, वो भी काफ़ी हाई हुआ करती थी, जिसकी वजह से उनकी पोएम्स तो काफ़ी सोफिस्टिकेटेड हुआ करती थी, पर उसको पढ़ने में कॉमन पीपल को कोई ख़ास प्लेजर या जॉय नहीं मिलता था। इसीलिए वर्ड्सवर्थ ने कॉमन पीपल के लैंग्वेज को और रस्टिक टाइप के लैंग्वेज को अपने पोएम्स में इस्तेमाल किया, ताकि एक तो वो अपने रीडरशिप को इंक्रीज़ कर सके और इसके साथ ही वो कॉमन पीपल जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते, वो उन्हें भी प्लेजर दे सके। और उनकी पोइट्री का जो सब्जेक्ट हुआ करता था, वो भी वह उसे रोज़मर्रा की ज़िंदगी से या नेचर से इंस्पायर होकर लिखा करते थे, क्योंकि वो एक ऐसा दौर था जब इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन ने लोगों के माइंड को या दिमाग को बिल्कुल डल कर दिया था। इसीलिए वर्ड्सवर्थ ने अपनी पोइट्री को नेचर से या अपनी सराउंडिंग से इंस्पायर होकर लिखा करते थे, ताकि वो लोगों के सेंसेस को फिर से अवेक कर सके और उनके डल माइंड को दोबारा से रिवाइव कर सके या जगा सके। पर बिना किसी प्रीफेस के क्रिटिक्स और स्कॉलर्स उनके वर्क्स को क्रिटिसाइज़ करते, इसीलिए उन्होंने एक इंट्रोडक्शन को ऐड करना ज़रूरी समझा, ताकि इसके थ्रू वो लोगों को समझा सके या बता सके कि उनका क्या व्यू है या उनका क्या ओपिनियन है पोइट्री को लेकर, और इसके साथ ही उनका जो पोइट्री का थीम था और स्टाइल था वो भी बिल्कुल नया था। तो इन्हीं सब चीज़ों को क्लियर करने के लिए और अपने पर्पस को सही तरीके से समझाने के लिए उन्होंने इस प्रीफेस को ऐड करना या लिखना ज़रूरी समझा। फिर वो आगे कहते हैं कि उन्होंने जितने भी पोएम्स इस कलेक्शन में लिखे हैं, वो सभी पोएम्स उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे लिखा था, क्योंकि वो ये देखना चाहते थे कि उन्होंने जो ये सिंपल लैंग्वेज और रस्टिक लैंग्वेज को अपने पोइट्रीज़ में यूज़ किया है, लोग उसे पढ़कर कैसा रिएक्ट करते हैं। और वो ये जानकर काफ़ी खुश होते हैं कि उन्होंने जितना एक्सपेक्ट किया था लोगों से, उनका वर्क उससे ज़्यादा सक्सेसफुल रहा। और इसके लिए वो अपने फ्रेंड एस टी कोलरिज को भी एक्नॉलेज करते हैं, जिन्होंने अपने काफ़ी सारे पोएम्स से इस कलेक्शन को कंट्रीब्यूट किया था और जिनमें से उनका one of the most famous poem the Rime of Ancient Mariner भी इंक्लूडेड है। फिर इसके बाद वो कहते हैं कि जिस तरह से एक पोएट का ये अधिकार होता है कि वो अपने हिसाब से किसी भी टेक्निक को या आइडिया को अपने वर्क में इंक्लूड या एक्सक्लूड कर सकता है, ठीक उसी तरह से हर एज में या हर दौर में डिफरेंट टाइप की पोइट्री या डिफरेंट स्टाइल की पोइट्री उभर कर बाहर आती है और लोग अलग-अलग तरह के चीज़ों को पोइट्री से एक्सपेक्ट करते हैं, जिसके बाद वो कैटलस टेरेंस से लेकर अलेक्जेंडर पोप तक की बात करते हैं। और उनके हिसाब से उन्होंने स्टैंडर्ड लैंग्वेज के बजाय कॉमन लैंग्वेज को इसलिए यूज़ किया क्योंकि वो एक चेंज लाना चाहते थे, बजाय कि वो लेज़ी थे।
इसके बाद फिर वर्ड्सवर्थ हमें पोइट्री के नेचर के बारे में, उसके फंक्शन के बारे में और इसके साथ ही कौन से ऐसे क्वालिटीज़ हैं जिन्हें जानकर हम एक ट्रू पोएट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं या पहचान सकते हैं, इनके बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले तो वो हमें पोइट्री का एक डेफिनेशन देते हैं और कहते हैं that all good poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings that takes its origin from emotion recollected in tranquillity. यानी जब हमारे इमोशंस या हमारे फीलिंग्स बहुत ज़्यादा हमारे अंदर एक्यूमुलेट हो जाता है या जमा हो जाता है और वो हमारे अंदर फिर और ज़्यादा नहीं ठहर पाता या ओवरफ्लो होने लग जाता है, तब वो फीलिंग्स हमारे अंदर से बाहर निकलने का एक ज़रिया ढूंढते हैं या रास्ता ढूंढते हैं। और जब हम उन फीलिंग्स को पेपर पर उतार कर उन्हें अरेंज कर देते हैं, तब उसी चीज़ को हम पोइट्री कहते हैं और जिसकी शुरुआत हम अपने इमोशंस को पीसफुल स्टेट में रिकलेक्ट करने से करते हैं। फिर वो आगे कहते हैं कि एक पोइट्री में पोएट के इमोशंस और उसके पैशन ज़रूर झलकने चाहिए या रिफ्लेक्ट होने चाहिए। वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने बस जो ऑब्जर्व किया उसे ही आपने बस वहाँ पे रिकॉर्ड कर दिया। एक ट्रू पोएट को अपने रियल लाइफ एक्सपीरियंस से इंस्पिरेशन लेकर उसे उन चीज़ों को ऑर्डिनरी लैंग्वेज में डिस्क्राइब करना चाहिए और जिसके साथ ही उसे अपने इमेजिनेशन के कलर को भी उसमें ज़रूर ऐड करना चाहिए ताकि एक ऑर्डिनरी सी चीज़ भी लोगों के माइंड को अनयूजुअल तरीके से अपील कर जाए। यानी फीलिंग्स और इमोशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक्शन और प्लॉट से, क्योंकि वही इन्हें सप्लीमेंट करता है। और हम इसे और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे जब हम वर्ड्सवर्थ के दो बैलेड्स जिनका नाम पुअर सुजैन और चाइल्डलेस फादर है उसे हम पढ़ेंगे, तब हम इसे और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। अब इसके बाद फिर वर्ड्सवर्थ हमें पोइट्री को लिखने का टेक्निक या थ्योरी बताते हैं और कहते हैं कि एक पोएट को पोइट्री लिखने के लिए इन फोर स्टेजेस या चार स्टेजेस से गुजरना पड़ता है, जिनमें सबसे पहला होता है ऑब्जर्वेशन। यानी कोई भी ऑब्जेक्ट या पर्सन या सिचुएशन जो भी हमारे इमोशंस को स्टिमुलेट करता हो या एक्टिवेट करता हो, हमें उसे सबसे पहले अच्छे से ऑब्जर्व करना चाहिए। फिर उसके बाद आता है रिकलेक्शन, यानी जिस भी टॉपिक पर हम लिख रहे हैं या जिस भी चीज़ पर हम लिख रहे हैं, हमें उस चीज़ पर सबसे पहले शांति से बैठकर जो भी हमने ऑब्जर्व किया है या जो भी हमारे पास नॉलेज है उस चीज़ से रिलेटेड, हमें उन सभी चीज़ों को एक जगह पर रिकलेक्ट करना चाहिए। उस चीज़ से रिलेटेड जो भी हमारे पास मेमोरी है, हमें उसे एक जगह पर कलेक्ट कर लेना चाहिए। फिर इसके बाद आता है फिल्टरिंग का प्रोसेस। तो अब इतना सब कुछ रिकलेक्ट करने के बाद हमारे पास काफ़ी सारा रॉ मटेरियल या कंटेंट कलेक्ट हो जाता है, जिनमें से काफ़ी सारे एलिमेंट्स नॉन एसेंशियल या अननेसेसरी भी होते हैं। तो इस फिल्टरिंग के प्रोसेस में हम इन्हीं अननेसेसरी चीज़ों को रिमूव कर देते हैं ताकि हमारे पास सिर्फ क्वालिटी कंटेंट ही बाकी रहे। और लास्ट में फिर हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से अरेंज करके एक ब्यूटीफुल सी पोइट्री को कंपोज कर देते हैं, जिसमें पोएट का गोल हमेशा यही रहता है कि वो अपने इमोशंस को बेहतरीन तरीके से एक्सप्रेस कर सके ताकि उसके रीडर्स भी उसे समझ सके और उसे एंजॉय कर सके।
अब इसके बाद फिर वर्ड्सवर्थ इमेजिनेशन के टॉपिक पर बात करते हैं, जहाँ पर वो कहते हैं कि जिस तरह से नियो क्लासिस्ट राइटर्स इमेजिनेशन को डिफाइन करते हैं और जिस तरह से रोमांटिक राइटर्स इस चीज़ को देखते हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। तो जहाँ पर नियो क्लासिस्ट राइटर्स का ये मानना है कि इमेजिनेशन हमारे दिमाग का ही एक फंक्शन होता है जो कि हमारे सेंसेशंस के साथ दूसरे चीज़ों को कंबाइन करने की काबिलियत रखता है, भले ही वो चीज़ एग्जिस्ट करता हो या ना करता हो। वहीं दूसरी तरफ रोमांटिक राइटर्स जैसे कि वर्ड्सवर्थ का ये मानना था कि इमेजिनेशन जो है वो कई ज़्यादा क्रिएटिव होता है, क्योंकि इमेजिनेशन सिर्फ रिकॉर्डेड सेंसेशंस को ही असाइन करने का काम नहीं करता है, बल्कि इमेजिनेशन में तो वो पावर है कि वो एक नए रियलिटी को क्रिएट कर सकता है। जो भी हम अपने आसपास देखते हैं, इमेजिनेशन के हेल्प से हम उसके बियॉन्ड देखने की पावर रखते हैं। इसीलिए वर्ड्सवर्थ का ये मानना था that poetry can capture any and every subject that interest the mind of poets. तो इससे हमें ये समझ में आता है कि सब्जेक्ट उतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, बल्कि इंपॉर्टेंट तो ये है कि एक पोएट किसी सब्जेक्ट में मीनिंग को कैसे ऐड करता है या वो किसी चीज़ को पोएटिक कैसे बनाता है। और इसीलिए वर्ड्सवर्थ कॉमन या डे टू डे लाइफ से ही अपने सब्जेक्ट को चूज़ करते हैं, क्योंकि उनके हिसाब से जो रूरल लाइफस्टाइल या रस्टिक लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं वो लोग नेचर से ज़्यादा क्लोज होते हैं और ऑनेस्ट होते हैं। अब इसके बाद वर्ड्सवर्थ हमें और गहराई में लेकर जाते हैं और वो हमें पोइट्री के फंक्शन के बारे में बताते हैं। So unlike the classicists who used to value art for the sake of art only, the romantic writers used to believe in art for the sake of life. यानी जो क्लासिस्ट हुआ करते थे वो एक आर्ट को इसलिए वैल्यू करते थे क्योंकि उनके अकॉर्डिंग एक आर्ट का मेन वर्क या मेन एम यही होता है कि वो अपने आप को सेल्फ एक्सप्रेस करे जो कि उसके आर्टिस्ट ने उसमें क्रिएट किया है। अब भले ही उसमें कोई मॉरल वैल्यू या फिलोसॉफिकल वैल्यू हो या ना हो, but on the other hand romantic poets जैसे कि वर्ड्सवर्थ का ये मानना था कि एक आर्ट का मेन वर्क यही होता है कि वो उसके रीडर को मॉरल इंस्ट्रक्शंस दे, फिलोसॉफिकल वैल्यू के बारे में बताए या फिर किसी आइडल के बारे में उसके रीडर्स को नॉलेज दे। और अब फाइनली इस एसे के लास्ट में वो ये डिस्कस करते हैं कि किस तरह से एक पोइट्री और प्रोज के बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता और क्यों हमें पोएटिक डिक्शन या बाकी के लिटरेरी डिवाइसेस को अवॉइड करना चाहिए और कैसे पोइट्री साइंस से सुपीरियर है। तो ओवरऑल इस लास्ट सेक्शन में वो हमें पोएटिक डिक्शन के बारे में डिटेल में बताते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि डिक्शन क्या होता है। तो डिक्शन बेसिकली एक लैंग्वेज को कैसे हम यूज़ करते हैं उसे हम डिक्शन कहते हैं। अगर हम इसे और स्पेसिफिक तरीके से समझें तो एक लैंग्वेज में जो वर्ड्स होते हैं, फ्रेज होते हैं या फिर सेंटेंसेस होते हैं, उनके चॉइस को हम डिक्शन कहते हैं। उन्हें हम किस तरीके से चूज़ करते हैं उस लैंग्वेज में से, उसे हम डिक्शन कहते हैं।
तो वर्ड्सवर्थ का ये कहना है कि वो एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ को और पोइटिक डिक्शन को अवॉइड करना ही पसंद करते हैं, क्योंकि उनमें बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स होते हैं, आर्टिफिशियल मेटाफर्स होते हैं और इसके साथ ही उसमें काफ़ी ज़्यादा फिगर ऑफ स्पीचेस होते हैं, जिसके इस्तेमाल से एक पोइट्री काफ़ी ज़्यादा बनावटी या आर्टिफिशियल लगती है और उससे उसके रीडर्स को भी कुछ खास प्लेजर नहीं मिलता है। क्योंकि अगर कोई रीडर एक पोइट्री को पढ़ता है और वो बार-बार उसमें अटक जाता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा मेटाफर्स और आर्टिफिशियल फिगर ऑफ स्पीचेस को यूज़ किया गया है, तो उससे उसके रीडर को कोई खास मज़ा नहीं आएगा। तो इसीलिए वो हमें एडवाइस करते हैं कि हमें पोइटिक डिक्शन को अवॉइड करना चाहिए। फिर इसके बाद वर्ड्सवर्थ हमें ये कहते हैं कि एक पोइट्री और प्रोज के लैंग्वेज में कोई ख़ास डिफरेंस नहीं होता है। तो जैसा कि हम ये बात जानते हैं कि एक प्रोज़ में कैरेक्टर्स होते हैं, एक सेटिंग्स होता है, प्लॉट होता है और वो हमें एक मैसेज कन्वे करता है अपने वर्क के थ्रू। बट जब एक पोएट किसी लैंग्वेज को या डिक्शन को यूज़ करता है तब उसका मेन एम या मेन पर्पस यही होता है कि वो उसे यूज़ करके अपने पोइट्री में अच्छे से एक्सप्रेस कर सके। और वर्ड्सवर्थ यहाँ पर नियो क्लासिकल राइटर्स को क्रिटिसाइज़ करते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल और अननेचुरल लैंग्वेज को यूज़ करते हैं अपने वर्क में। तो वर्ड्सवर्थ का यही मानना है कि इन दोनों की लैंग्वेज काफ़ी ज़्यादा आइडेंटिकल या सेम ही है। और उनका ये भी कहना था कि काफ़ी सारे ग्रेट पोएट्स जैसे कि मिल्टन हो गए, थॉमस ग्रे हो गए, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन को उन्होंने अपने वर्क में ऐसे ही सिंपल प्रो स्टाइल में लिखा हुआ है बिना किसी पोएटिक डिक्शन को यूज़ किए, जिनमें से वो थॉमस ग्रे की एक sonnet on the death of Richard West की एक एग्जाम्पल भी देते हैं, जिन्होंने काफ़ी इफेक्टिव लाइंस को सिंपल स्टाइल में ही लिखा हुआ है। इसके बाद फिर वर्ड्सवर्थ हमें ये भी कहते हैं कि कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि राइम और मीटर पोइट्री को प्रोज से अलग करते हैं, पर वर्ड्सवर्थ का ये मानना है कि नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि ये तो बहुत ही छोटे लेवल पर डिस्टिंक्शन है जो कि ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता है, जैसा कि एक पोइटिक डिक्शन और कॉमन लैंग्वेज के बीच होता है। उल्टा वर्ड्सवर्थ का तो ये कहना है कि हमें पोइट्री में राइम और मीटर का यूज़ ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि एक तो उसमें रूल्स कम होते हैं और दूसरा वो एक पोएम में पेनफुल इमोशंस को बढ़ाने का भी काम करता है और उसमें उसे कंट्रोल करने का भी काम करता है। इसीलिए तो हमें शेक्सपियर के वर्क ज़्यादा पसंद आते हैं बजाय जेम्स शिरले के, क्योंकि शेक्सपियर अपने वर्क्स में राइम और मीटर का बहुत ही इफेक्टिवली यूज़ करते हैं। और पोइट्री साइंस से इसलिए ज़्यादा सुपीरियर है क्योंकि जब एक साइंटिस्ट किसी चीज़ को इन्वेंट करता है या डिस्कवर करता है तब उसको जो खुशी महसूस होती है या उसको जो प्लेजर मिलता है वो उस तक ही सीमित रहता है या लिमिटेड रहता है, क्योंकि वो उस चीज़ को किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता कि उसको कैसा महसूस हो रहा है। बट जब एक पोएट खुश होता है तब वो अपनी खुशी को एक पोइट्री के थ्रू बयां कर देता है और जब हम लोग उस पोइट्री को पढ़ते हैं तब हम भी उस सेम खुशी को एक्सपीरियंस कर पाते हैं। तो इसीलिए पोइट्री साइंस से ज़्यादा सुपीरियर है। तो इस एसे को कंक्लूड करते हुए वर्ड्सवर्थ हमें ये कहते हैं कि कुछ क्रिटिक्स उनके वर्क्स को बहुत हार्शली क्रिटिसाइज़ करते हैं, बट उनका ये मानना है कि उनके वर्क्स को सही तरीके से जज तो उनके रीडर्स ही कर सकते हैं।
और वो अपने रीडर से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपनी खुद की ओपिनियन या खुद के फीलिंग्स को डेवलप करें और वो दूसरों के कहने पर या दूसरों के सुनने पर ना जाए। अगर उनके रीडर्स को उनकी कोई एक पोएम अच्छी लगती है और कोई दूसरी पोएम ख़राब लगती है तो वो अपने रीडर्स को सजेस्ट करते हैं कि वो उस दूसरी पोएम को दोबारा से जाकर पढ़े, क्योंकि किसी पोइट्री को रीड करके उसे अच्छे से जज करना भी एक टैलेंट है। इसीलिए वो चाहते हैं कि उनके रीडर्स कोई जल्दबाजी ना करे उनकी पोइट्री को जज करने में, क्योंकि उनका मेन मकसद यही होता है कि वो अपने रीडर्स को प्योर और लॉन्ग लास्टिंग प्लेजर प्रोवाइड कर सके बाय यूजिंग सिंपल लैंग्वेज। तो इस तरह से हमारा वीडियो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.